अब हम यहाँ पर सीखेंगे हमारे दूसरे लर्निंग ऑब्जेक्टिव के बारे में, जिसका नाम है Microbes इन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स। तो इस लर्निंग ऑब्जेक्टिव को सीखने से पहले हम यहाँ पर एक Recall Test देखेंगे, ताकि अभी तक आपने जितनी भी चीज़ें सीखी हैं उसे आप इस Recall Test के थ्रू रिवाइज कर सकें। और हमारे क्वेश्चंस हैं, question number 1, to ripen Roquefort cheese what is utilised? A bacteria, B fungi, C viruses, D viroid. तो जो रॉकफोर्ट चीज़ है उसे राइप करने के लिए कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज होता है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which microorganisms are required for the production of curd? A lactic acid bacteria, B Saccharomyces cerevisiae, C Aspergillus niger and D none of the above. तो कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज होता है दही या कर्ड को बनाने में? हमारा थर्ड क्वेश्चन है, which bacteria is utilized for the production of Swiss cheese? A Acetobacter aceti, B Clostridium butylicum, C Propionibacterium shermanii and D all of the above. तो कौन सा बैक्टीरिया यूज़ किया जाता है स्विस चीज़ को प्रोड्यूस करने के लिए? हम यहाँ पर वीडियो को 3 मिनट के लिए पॉज करेंगे ताकि आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लें और अपने आंसर्स नोट कर लें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statements are true? Toddy is produced by fermenting sap from palms. Curd is rich in vitamin B12. Puffed up appearance of dough is due to the CO2 production and D all of the above. तो इन चारों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? Question number 5, Saccharomyces cerevisiae is A fungi, yeast, B bacteria, C virus, D none of the above. तो जो सैक्रोमाइसिस सेरेविसी है वो कौन से टाइप का माइक्रो ऑर्गेनिज्म है? हम फिर से यहाँ पर वीडियो को 2 मिनट के लिए पॉज करेंगे ताकि आप इन दोनों क्वेश्चंस को सॉल्व कर लें। और हमारे आंसर्स हैं ये, solution 1 B, solution 2 A, solution 3 C, solution 4 D and solution 5 A.